वो कह रहे लाहौर कट करना। हाँ हो गए हम। अब बात है भाई, देखो खुशियां इतनी हैं हमें पीटीवी के सालगिरह की, और शोर इतना है, केक आ रहा है तो छुरी रह गई, जैसा कि जुल्फ़िकार साहब ख्वाजा साहब होता है हर बर्थडे पे। आप सबको पीटीवी की सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। ऐसे ऐसे नाम और ऐसी ऐसी हस्तियां मौजूद हैं कि कहाँ से तारुफ शुरू करें। हमारे साथ मोहतरम जमाल शाह साहब मौजूद हैं जो कि वफाकी वज़ीर हैं वर्से और सकाफत के। लेकिन शाह जी आज आपको हमने फेडरल मिनिस्टर के तौर पे नहीं, पीटीवी के अदाकार के तौर पे बुलाया।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल एब्सोल्युटली
आप रेडी हैं इस तारुफ के लिए? तो हम आपको कहें जमाल शाह साहब जो कि पीटीवी का एक चेहरा है और एक अदाकार है, ये तारुफ ज़्यादा मुनासिब। <laughs> अख्तर वकार अजीम साहब मोहतरम हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर और पाकिस्तान टेलीविज़न के, मेरा ख्याल है शायद ही कोई शोबा हो जिसमें अख्तर भाई स्पोर्ट्स से लेकर करंट अफेयर्स तक कुछ कोई शोबा
हाँ, सभी जगह मौका मिला मिला मौका मिला सब जगह।
तमाम तमाम शोबा में। मोहतरमा Nasreen Azhar साहबा हमारे साथ मौजूद हैं कि जिन्होंने जब पाकिस्तान टेलीविज़न ने पाँव पाँव चलना शुरू किया तो असलम अजहर साहब जिनको हम बाबाए टेलीविज़न कहते हैं, उनकी अहलिया, लेकिन उसके अलावा पीटीवी के अंदर इनिशियल प्रोड्यूसर्स में से, और मेरा ख्याल है आज हमें जितने बड़े बड़े नाम नज़र आते हैं उनकी ज़बान, उनकी अदायगी, उनके तलफ़्फ़ुज़ के अंदर आपका नसरीन आपा बहुत कंट्रीब्यूशन, हमने भी आपसे डेवलपमेंट सेक्टर में एक्टिविज्म सीखा।
नहीं, इतना ज़्यादा नहीं।
इतना ज़्यादा नहीं, नहीं आपको तो सुन के और आपकी सोच और फिक्र से मैंने कम अज़ कम बहुत कुछ सीखा।
<laughs> शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ Khawaja Najam Ul Hasan साहब और Zulfiqar Ahmed साहब मौजूद हैं जो कि फॉर्मर डायरेक्टर्स प्रोग्राम और uh, मेरे तो खैर ज़ाती मेंटोर भी ख्वाजा साहब, आप दोनों को अपने 59 इयर्स बहुत मुबारक हो।
Thank you.
Thank you, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
आप दोनों आज 59 के हो तो रिटायर पहले क्यों हो गए थे?
<laughs> मैंने अर्ली रिटायरमेंट ले ली थी।
आप <laughs> शाह जी आज का हमारा एक ही सवाल है अख्तर भाई कि ऐसी पीटीवी की कोई याद जो ना आपने आज तक किसी से शेयर की हो और ना कभी भूल पाए हो, कोई सेट की, कोई ड्रामे की, आपने तो म्यूजिक में भी कोई ऐसी याद जो आज भी आपको हंसा देती है
हम्म।
हंसा देती है।
या रुला देती है?
आ, ऐसा था कि पालेशाह हम कर रहे थे और मैं के टू करके आया था। के टू मेरी एक फ़िल्म थी जो हॉलीवुड की थी, वो करके मैं वापस आया था और पालेशाह की शूटिंग के लिए हम गए थे फोर्ट संडेमन। पालेशाह सारा आउटडोर घोड़ों वगैरह पे था, हमने वहाँ शूट किया बहुत कुछ।
क्या बात, बड़ी प्रोडक्शन थी ना,
जी जी। और जब हम वापस आ रहे थे तो कान मेहतरज़ई से पहले बर्फ़बारी शुरू हुई और तूफ़ान, कान मेहतरजी पे पहुँचे तो गाड़ी रुक गई। अब कोई पंद्रह मिनट के लिए मैं उतरा हूँगा, सज्जाद भी साथ थे, दो तीन और आर्टिस्ट साथ थे, सकीना सम्मो और हुमा मीर वगैरह कुछ बैठे थे। हमने पंद्रह मिनट गाड़ी को धक्का देने की कोशिश की और गाड़ी स्टार्ट हुई। वो सर्दी जो मैंने महसूस की उन पंद्रह मिनटों में, वो मैंने केटू में दो माह हम एक ग्लेशियर पे थे, माउंट वाडिंगटन ब्रिटिश कोलंबिया का एक ग्लेशियर था जिस पे केटू शूट हुई थी। मैंने उस दौरान उस आ, उस तरह की शदीद सर्दी मैंने महसूस नहीं की।
दो महीने में
हालांकि टेम्परेचर्स वहाँ माइनस थर्टी हो जाते थे, लेकिन वो सर्दी तर थी, ये इंतहाई खुश्क। हम बैठे और निकले आगे तो सामने से एक और गाड़ी हमें लाइट्स दे रही थी, डिपर्स, तो हम नहीं रुके कि अगर रुके तो फिर मसला होगा, और चले गए। सुबह जब अखबार पढ़ा तो उस गाड़ी में दो लोग जो थे वो बेचारे इंतकाल कर चुके थे सर्दी की वजह से।
इतनी ठंड थी?
जी जी, बेइंतहा ठंड। कान मेहतरज़ी is the highest station, train station, बहुत ऊंचा है और बहुत शदीद सर्दी होती है।
okay, ओहो।
तो बाज़ औक़ात शूट करते हुए पालेशाह था भी बड़ा चैलेंजिंग एक सीरियल जो मेरा ख्याल है कि पीटीवी के जो चीदा चीदा प्रोडक्शंस हैं उनमें से एक प्रोडक्शन थी।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस किस्म के वाक़यात हुए, बेशुमार और भी वाक़यात हैं।
अख्तर भाई, आपका कोई ऐसा यादगार वाकया जो आप ना कभी भूले हो ना कभी बतलाया हो?
बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं। पहले दिन से सबक मिलना शुरू हो गया था असलम साहब से, तो और बहुत सारे मौके मिले अजीब व गरीब। दो सुना दो वाक़यात बताऊंगा। एक तो ये कि पीटीवी का हर आदमी, चाहे वो सीनियर हो चाहे जूनियर हो, उसकी एक इन्वॉल्वमेंट होती थी पीटीवी के साथ। उसकी एक मिसाल सुनाऊँ, नजम याद होगा नजम को, मैं और नजम साथ काम कर रहे थे। एक सदर साहब थे जिनकी ख्वाहिश होती थी कि उनकी हर तकरीर के बाद कोई नया नगमा रिकॉर्ड हो, कलाम इकबाल हो। तो मेरे ज़िम्मे ये लगा था क्योंकि मैं लाहौर में था, तो कलाम इकबाल की फरमाइश थी, तो मैंने भेजा। शाहनूर स्टूडियो होता तो लाहौर की बात है, काफ़ी दूर, और मैंने सोचा कि अखलाक अहमद से कराऊंगा। वो पता चला कि शाहनूर में कोई काम कर रहे हैं। तो मेरे पीएन होते थे, मोबाइल का ज़माना नहीं था, मैंने उन्हें गाड़ी में बिठाया और कहा कि वहाँ चले जाओ, मेरा नाम लेना और कहना बहुत इमरजेंसी आ जाएँ। वो बहुत देर बाद, कोई घंटे डेढ़ घंटे बाद घूमते फिरते आए और आते ही उन्होंने कहा कि अखलाक तो नहीं मिले। तो मैं तो खामोश रहा, लेकिन मेरे साथ खलील अहमद साहब म्यूज़िक डायरेक्टर थे, वो ज़रा खफा हो गए। उन्होंने कहा इतनी देर में आके बता रहे हो नहीं मिले। उसने उनकी तरफ नहीं देखा, मेरी तरफ देख के कहा सर मुझे पता था कलाम इकबाल होना है, तो अखलाक अहमद नहीं मिला, मैं शौकत अली को ले आया हूँ। तो शौकत अली ने खुदी का सिर ने आके गाया।
और वैसे कितना सुपर हिट हुआ, वाह।
वो बुकिंग समझे एक पीएन ने की थी, मैंने नहीं बुलाया था।
<laughs> लेकिन आप ये देखिए कि वो पूरा एज अ टीम वर्क, उसको ये सेंसिटिविटी उसको पता था,
<laughs> तो हम्म हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि पीएन तक इतना वो होता था कि उसको मालूम था, लेके आया और आपने देखा कितना बाद में मकबूल हो गया खुद ही का
मकबूल हो गया। अच्छा, वो अखलाक अहमद साहब ने गाना था ओरिजिनली।
गाना ओरिजिनली अखलाक अहमद में था। दूसरा वाक़या ये है कि मेरे सीनियर थे मसलुद्दीन साहब, एक दफ़ा मैं और वो लोगों की इन्वॉल्वमेंट बता रहा हूँ कि पीटीवी के साथ कितने मुंसलिक होते थे। मैं और मसलुद्दीन साहब, सैलाब आया हुआ था तो हम मसला साहब शूटिंग के लिए जा रहे थे, अक्सर मुझे साथ ले लिया करते थे। तो हम गए तो दूर से पानी में देखा कि एक बूढ़ी सी खातून पलंग पे या तख्ता उस पर बेचारी तैरती हुई आ रही थी और कभी डोल रहा था ये वो, और कोने की तरफ आ रही थी। हम इंतज़ार में खड़े हुए थे, वो आई तो मसला साहब ने कहा इनका इंटरव्यू करना है। तो बूढ़ी थी बेचारी, मैंने कहा अच्छा, कहना पूछ लें क्या बोलेंगी। मैं गया, मैंने कहा माँ इंटरव्यू करना है पीटीवी के लिए। तो कहने लगी ठीक है। उन्होंने अपने बाल शाल ठीक किए और मैंने कहा क्या बोलेंगी? कहना मैंने पता है पीटीवी है, सब अच्छा ही बोलना है ना।
आए, सो क्यूट है।
<laughs> ये उनकी थी।
यानी पीटीवी ने अपने नाजिर को भी ग्रूम पहले दिन से कर रखा है, सिर्फ होस्ट्स को नहीं।
मैं ये कह रहा हूँ कि हाँ, नाजिर भी मुतासर होता था, लेकिन दो चीज़ें हैं, एक चीज़ होती है सेंसर, एक चीज़ होती है मोहतात होना।
हम्म,
जय
लोग सेंसर का इल्ज़ाम लगाते हैं, वो नहीं है, मोहतात होना पहले दिन से हमें सिखाया जाता था।
मोहतरम,
तो एहतियात किए, उसमें बहुत सारी चीज़ें कह भी देते थे और पूछे भी नहीं जाता था।
नहीं, वाकई अख्तर साहब सही कह रहे हैं कि उस ज़माने में सख्त से सख्त बात कहने का सलीका हमें आता था, हम कह जाते थे।
हाँ, कह देते थे।
शौकत की बात की, खुदा बख्श शौकत को, तो मैं एनसी में पढ़ा करता था, वापस आया था, एक प्रोग्राम शौकत के साथ मैंने क्वेटा में किया, वापस ट्रेन पे जा रहे थे, फ़्लाइट मिली नहीं, तो मच के करीब हम बैठे थे एक ही डब्बे में, क्वेटा से लाहौर जा रहे हैं।
अब ये लाहौर से क्वेटा की बात है, क्वेटा से लाहौर जा रहे, ठीक है।
जी हाँ, मच के करीब हम उतरे चाय पीने के लिए, तो चाय में मगन हो गए, <laughs> गाड़ी चल पड़ी। अब मैं और शौकत जो भागे हैं, <laughs> शौकत कहते शाह जी नहीं नहीं पकड़ ली।
पकड़ी के नहीं? पकड़ ली, अच्छा।
शौकत का सांस, मैं तो ज़रा यंग था, शौकत शौकत कहते जी मार देता जी। <laughs> शाह जी की कर रहे हो।
नसरीन आपा हमारे साथ मौजूद है।
नसरीन आपा की तरफ जाने से पहले, क्योंकि उन्होंने, तुमने जब उनका तारुफ़ कराया तो उन्होंने कहा कि मैंने उतना कंट्रीब्यूट नहीं किया।
जी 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 जी,
असलम साहब तो हम सब के उस्ताद थे ही, सिखाया भी, उसूल भी बताए सारे, लेकिन असलम साहब के वो जिस तरह के असलम साहब की उसूली ज़िंदगी उन्होंने गुजारी और सख्त ज़िंदगी गुजारी, उसको मैं समझता हूँ मैनेज करना और असलम साहब के साथ उसी खुश मिजाजी से और हमारे टीवी के हर मामले में इन्वॉल्व होना, भाभी ने उसमें बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया।
हम्म, क्या बात है। नसरीन अज़हर साहिबा, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आ, कुछ कोई ऐसी आपके पास तो खैर बेशुमार यादें होंगी। असलम अज़हर साहब को हम बाबाए टेलीविज़न कहते हैं और उनका प्रोफेशनलिज्म और परफेक्शनिस्ट होना आ, मशहूर है। उनकी डांट भी सबने खाई। आ, कुछ हमें कुछ कोई एक दो यादें हमारे साथ शेयर कीजिए, बहुत ही कोई दिलचस्प वाक़या जो आज तक आपको याद हो।
बिल्कुल। एक तो ये कि जो अख्तर कह रहे हैं वो सही है कि मैं हमेशा साथ साथ होती थी और शाम को हम सारी शाम मैं भी घर से मतलब टीवी स्टेशन हम लोग हमारा प्रोग्राम सब कुछ लाइव होता था ना शुरू में, तो कोई रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी नहीं थी, तो बड़ी दिलचस्प चीज़ें हुई।
जी।
मतलब एक चीज़ जो मुझे फ़ौरन याद आ रही है वो ये कि दो हमारे कैमरामैन होते थे और वो बच्चों का प्रोग्राम था, तो उसमें बल्कि बच्चों का प्रोग्राम में मैं होस्ट थी। और इसमें मैं पहले ये भी बता दूं कि यहाँ जावेद बैठे हुए हैं, तुफैल ने जी, तो तुफैल न्याजी के, तो वो दस साल के थे हमारे प्रोग्राम में आए थे और इतना खूबसूरत उसने गाया था उस वक़्त, अभी भी बहुत अच्छा गाता है, ज़ाहिर है कि हम लोग इतने इम्प्रेस हुए थे कि इतना सा तुफैल उनको लेके आए थे।
जावेद नियाज़ी, बिल्कुल, और बाबर नियाज़ी।
अच्छा, दूसरी बात जो मुझे याद आ रही है वही बच्चों के प्रोग्राम में कि एक कोई अमेरिकन वहाँ थे लाहौर में उस वक़्त, तो उनके पास एक वो था ये स्नो लेपर्ड का बच्चा, तो हमने उनसे कहा कि आप हमारे बच्चों के प्रोग्राम में लाएं ताकि बच्चे देखें।
अच्छा,
तो वो स्नो लेपर्ड का बच्चा जब आया तो उसके पास जब कैमरा उसकी तरफ जाता था तो वो कहता था <laughs> तो हमारे एक कैमरामैन इतने डरे, हाँ बिल्कुल जैसे आप वो जैसे बिल्ली करती है या शेर, तो वो मुझे याद है कि फिर हम सबको बहुत हंसी आई थी कि वो कैमरा।
गुर्राता था, हाँ जैसे शेर गुर्राता है, बिल्कुल। वाह वाह, काश के वो वो यादें जो है वो लाइव ना होती और रिकॉर्डेड होती।
हाँ।
ख्वाजा साहब, बहुत कम मुख्तसर वक्त है आपकी, खैर हम यादें हम सुनते ही रहते हैं, लेकिन कोई ऐसी याद ख्वाजा साहब जो आज तक आपने टीवी पे ना बताई लेकिन बताने के काबिल।
देखें, मैं यहाँ पे पाँच साल इसी जगह पे we were together, Tauseeq हर वक्त एंकर मेरे, हर वक्त ये मेरे साथ ही होता था। तो लाइव शो था और मेरे ख्याल है ईद का दिन था, तो I was waiting for him. तो इसका कॉल आई कि जी मेरा तो गाय के साथ एक्सीडेंट हो गया एयरपोर्ट के पास, अब मैं तो नहीं आ सकता। अच्छा, अब मैं बड़ा परेशान, मैंने कहा एक बात बताओ, तुम्हारे चेहरे पे तो कोई दाग नहीं आया, आगे तुम्हें कवर कर देंगे मगर तुम्हारा आना बहुत ज़रूरी है। So <laughs> this is how he came.
इन्होंने मैं से पूछा, कहते हैं क्या, मैंने कहा जी टांग मेरी फ्रैक्चर हुई, कहते हैं कोई बात नहीं आ जाओ, चेहरा तो ठीक है ना, आगे मैं मेज रख दूंगा। <laughs>
अच्छा, फिर वो आखिरी मेरी जो मुलाकात असलम साहब की, मैं जस्ट टेलिंग, मुझे कहा गया कि उनका इंटरव्यू उस वक्त बेग साहब होते थे एमडी, तो नसीम भाभी बैठी हुई थी, मैं उधर गया उनके घर। अच्छा, आपको पता असलम साहब के चाहे घर में नई किताब उनकी मेज़ पे होगी और उस वक्त अफ़गानिस्तान वॉर थी तो उस पर वो बैठे हुए हंस रहे। अच्छा, मैंने कहा जी इंटरव्यू करना, कहते एक शर्त है मेरी। मैंने कहा जी, कहते इंटरव्यू तुम करोगे, नहीं बुखारी नहीं करेगा, मतलब ही उन्होंने साफ कहा। बैठी हुई थी भाभी, मैंने कहा जी अच्छा। Then I took the camera, I talk to him and of course we did the program.
Interesting. Zulfiqar साहब,
अब इतनी अच्छी अच्छी आपने बातें सुन ली हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं, हमारा हर दिन ही ऐसा होता था जैसे कोई ना कोई किसी ना किसी वाक़यात का, यानी कि मैं लाहौर में जीएम था और ईद की जो है जो है ना नमाज़ पढ़ने गया हुआ था शाही मस्जिद।
शाही मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहा हूँ तो मुझे अभी वो मौलवी साहब कुछ बोल रहे हैं तो मुझे किसी का फ़ोन आया कि उनके जी हमारी लाइव ट्रांसमिशन जाने वाली है इस्लामाबाद से, और पता नहीं कौन सा जो है कोई ऐसी चीज़ बैठ गई ऐसा जो जो सिर्फ आपके सेंटर पे है। तो मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा कि मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ कि क्या कर रहा हूँ। तो मैंने उसी वक्त फ़ोन किया अपने उस पर, मैंने कहा यार वो एक हमारे पास एक ख़ास मशीन है, वो इस्लामाबाद जाएगी, तो वो वहाँ से फिर हमने भिजवाई और वो यहाँ से लाइव ट्रांसमिशन गई। कहने का मकसद ये है कि हमारा जब हम कोई काम कर रहे होते हैं ना तो हम एक, एक डबल ज़िंदगी सी जी रहे होते हैं, एक अपनी पर्सनल लाइफ जी रहे होते हैं जब तक हम किसी इस जॉब में हैं।
हम्म,
तो वो ऐसा मुश्किल काम और इतना टेंशन वाला काम चल रहे होते थे, और इस किस्म के वाक़यात की तो एक पूरी लाइन चेन भरी हुई है कि आप सुनाने बैठे हैं और वो हर मतलब लगता है कि यार ये कल की बात है, ऐसा कल हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल
और रात में ये सीनियर लोग बैठे हैं, कोई प्रोड्यूसर या कोई जब आप इसमें होते हैं वो रात चैन से नहीं सोता।
एग्जैक्टली। जुल्फ़िकार साहब, Khawaja Najam Ul Hasan साहब, अख्तर वकार अज़ीम साहब, ये हमारे उन रहबरों में से और उस्तादों में से जिनके बारे में मैं कहता हूँ भाई ये कुछ अहबाब ऐसे हैं, कुछ नाम शाहजी ऐसे हैं जिनके ऊपर साठ साल की रिटायरमेंट की एज का जो है ना वो नहीं होना चाहिए था। माशाल्लाह आप लोग अभी भी एक्टिव हैं और कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और हम जैसों की रहनुमाई कर रहे हैं। आप सबको पाकिस्तान टेलीविज़न की सालगिरह बहुत बहुत मुबारक। एक छोटा सा वक्फा और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो वो सालगिरह ही क्या जिसमें केक ना कटे। अभी मिलते हैं।